एक बार एक सेवक जिसका नाम मुल्ला खत्री था, वह गुरुजी की बातों से इतना प्रभावित हुआ कि वह अपना घर बार छोड़कर गुरुजी के साथ उदासियों पर निकल पड़े। मुल्ला खत्री छः सालों तक गुरुजी के साथ लोगों की भलाई का काम करते रहे। वह गुरुजी की संगत में अपना घर बार, घर गृहस्थी सब कुछ भूल बैठे थे। एक दिन सियालकोट से एक आदमी गुरुजी के स्थान पर पहुँचा और मुल्ला खत्री से बोला, भाई मुल्ला जी, घर बार बिल्कुल भूल गए हो। लो, तुम्हारी पत्नी ने तुम्हारे लिए एक खत भेजा है। चिट्ठी में मुल्ला जी के पत्नी ने लिखा हुआ था कि आपको मेरा प्रणाम, आशा करती हूँ कि आप वहाँ कुशल मंगल होंगे। आपको घर से गए हुए छः साल हो गए हैं, क्या आपको हमारी जरा भी याद नहीं आती? आपकी बेटी बीमार है और आपको याद कर रही है, हो सके तो घर पर वापस आ जाओ। मुल्ला जी सोचने लगे कि लोग भलाई करते करते मैं तो अपना परिवार ही भूल गया और सोचने लगा कि हाँ, मुझे घर पर वापस जाना चाहिए। मुल्ला खत्री गुरुजी के पास पहुँचे और मुल्ला खत्री गुरुजी से बोला कि हे गुरुजी, मेरे घर से एक चिट्ठी आई है, मेरी बच्ची बीमार है, आपकी इजाज़त हो तो मैं घर पर चला जाऊं। गुरुजी ने मुल्ला खत्री को घर जाने की इजाज़त दे दी। उससे कहा कि मुल्ला खत्री, बाहर एक टूटा हुआ घड़ा पड़ा हुआ है, तुम उसके टुकड़ों को कपड़े में बांधकर घर पर ले जाओ और उसे घर पर जाकर ही खोदना। मुल्ला खत्री उस पोटली को लेकर अपने घर की तरफ निकल गया। घर पहुंचते ही उसकी पत्नी उससे बोली कि आप आ गए, हम कब से आपका इंतज़ार कर रहे थे। मुल्ला खत्री ने विश्राम किया और उस गठरी को उठाया जिसमें टूटे हुए मटके के टुकड़े लाया था। वह तो जानता था कि उसमें उसमें क्या डाला है, परंतु गुरुजी का नाम लेकर उसने उस गठड़ी को खोला। गड़ा खोल के देखा तो उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। उसने देखा कि उसमें सोने के सिक्के हैं। उसकी पत्नी बोली, इतने सारे सोने के सिक्के, विश्वास नहीं होता। पहले गुरुजी की संगत में मुल्ला खत्री अपना परिवार भूल गया था, अब अपन अब परिवार की संगत में मुल्ला खत्री गुरुजी को भूल गया। दो साल बीत गए। गुरुजी अपनी यात्रा के अनुसार वापसी करते हुए सियालकोट पहुँचे और उसी पेड़ के नीचे बैठे जहां वह मुल्ला खत्री से पहली बार मिले थे। वहां बैठकर गुरुजी ने सत्संग किया। बहुत लोग आए, लेकिन मुल्ला खत्री नहीं आया।
परिवार में ऐसा रमा कि वह सत्संग भूल ही गया। मुल्ला खत्री गुरु जी के साथ बिताए हुए छः सालों को भूल चुका था, परंतु गुरु जी अपने शिष्य को नहीं भूले थे। गुरु जी अपने शिष्यों का हाथ तब तक नहीं छोड़ते जब तक उसका जीवन सफल ना हो जाए। गुरु जी भाई मर्दाना जी के साथ मुल्ला खत्री के घर पर पहुँचे। मर्दाना जी ने मुल्ला खत्री के घर के सामने खड़े होकर उसको आवाज़ लगाई, मुल्ला खत्री, मुल्ला खत्री, ओ मुल्ला खत्री। मुल्ला खत्री अंदर से अपने पत्नी को बोला कि भाई मर्दाना जी आ गए, भाई मर्दाना जी मुझे बुला रहे हैं। मुल्ला खत्री की पत्नी बोली, नहीं, अब अब तुम कहीं नहीं जाओगे, हमारे साथ ही रहोगे। पहले भी तुम गुरु जी के साथ छः साल बिता चुके हो, अब नहीं, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी। मुल्ला खत्री बोला, पर वो मुझे बुला रहे हैं। मुल्ला खत्री की पत्नी बोली, तुम्हें अपने बच्चे की कसम, अगर तुम बाहर गए, जाओ और अंदर जाकर कोठरी में छुप जाओ, अंदर जाकर कोठरी में छुप जाओ, मैं उन्हें कह दूंगी कि वह घर पर नहीं है। मुल्ला खत्री कोठरी में चले गए, परंतु जैसे ही उन्होंने कोठरी में पांव रखा, उन्हें एक जहरीले सांप ने डस लिया। दूसरी ओर उसकी पत्नी ने दरवाज़ा खोला। भाई मर्दाना जी बोले कि बहन, मुल्ला खत्री कहाँ पर है? मुल्ला खत्री की पत्नी बोली, भाई वे यहाँ पर नहीं है, गुरु जी और, और भाई मर्दाना जी वहाँ से चले गए। मुल्ला खत्री की पत्नी अंदर आकर मुल्ला खत्री से बोली कि बाहर आ जाओ, अब वह चले गए हैं, अब आओगे कि नहीं, वह सब चले गए हैं। कई बार आवाज़ देने पर जब मुल्ला खत्री बाहर नहीं आया तो उसकी पत्नी ने अंदर जाकर देखा। उसने देखा कि उसके पति को तो सांप ने काट लिया है और बोलने लगी कि हे भगवान, यह क्या हुआ, मुझे मेरे झूठ की इतनी बड़ी सज़ा मत दो, मैं गुरुजी के पास जाऊंगी। मुल्ला खत्री की पत्नी उसका मृतक शरीर लेकर गुरुजी के पास पहुंची और बोली कि गुरुजी, मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरे झूठ की सज़ा मेरे पति को मत दीजिए, मेरे पति की जान बख्श दीजिए, मैं आपके पाँव पड़ती हूँ। मुल्ला जी तो आपसे मिलना चाहते थे, मैंने ही उन्हें कसम दी थी, मेरे कर्मों की सज़ा उन्हें मत दो। गुरुजी बोले, जीना झूठ है और मरना एक सत्य है। मैं अपने दसवें रूप में आऊँगा और मुल्ला खत्री को जीवन मृत्यु के चक्कर से मुक्त कर दूंगा। वक्त गुजरता चला गया। सन 1706 ईस्वी में नादौड़ के जंगलों में दसवें बादशाह गुरु गोविंद सिंह जी शिकार पर निकले हुए थे और उनके साथ बहादुर शाह जफर भी थे। गुरु जी ने एक खरगोश का शिकार किया। जिस खरगोश का शिकार गुरु गोविंद सिंह जी ने किया था, वह मुल्ला खत्री था, जो जीवन मरण के चक्कर में फंसा हुआ था। लगभग 200 साल के बाद श्री गुरु नानक देव जी के वचनों को सिद्ध करते हुए श्री गोविंद श्री गुरु गोविंद सिंह जी ने उस खरगोश का शिकार किया और मुल्ला खत्री को जीवन मरण के चक्कर से मुक्त कर दिया। जिस जगह पर खरगोश की योनि में पैदा हुआ मुल्ला खत्री का शिकार किया था, आज उस जगह पर श्री गुरुद्वारा शिकार घाट साहिब जी है। साध संगत जी, अगर आपको यह साखी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।